स्वागता आपका हमारे यूडूब चैनल मुस्तकान फिलम्स में और हम आपके साथ हमारे चोड़े बाई रफीक रसूल खान मौमद इली खान आज हम आपको दिखाते हैं अजमेर जिल्ला का जो तिलोरा गाउं है यहां पर सिद है तिलोरा बोडी बनाने के लिए पिकप की तिलोरा गाउं के अंदर रखी जाती है वो आप अभी देखोगे जो तिलोरा बोडी है तिलोरा गाउं में बनाई जाती है किस परकार से रखी जाती है अभी आप देख सकते हैं मेरी जो गाड़ी है पिक अपो देखो आप यह रफीक है मेरा चोटा भाई वो लगा रहा है के बहुती दी और बहुती आसान तरीका इन लोगों का सोचने में से लगता है कि किस परकार शे बोडी को रखते होंगे क्या पता क्या सिस्टम है लेकिन सारा कुछ बहुत दी इस्टम मना रहका है इन लोगों नहीं आपए देखो अभी बिलकुल अछी तरह कि अच्छी तरीके से शिप्ट कर देंगे अभी बोडी को चैन फूरी जो आती है उसके दुवारा बोडी को उपर उठा लिया गया है और अभी पीकप के उपर रख देंगे इसको अभी जश्ट आपके सामने देखो दो मिनट के अंदर बोडी इसके उपर रख दी जाएगी और आपको पता ही निजलेगा इतनी जल्दी है बोडी कैसे मतलब रख दी गई है आप देख रहे हैं बोडी पीकप के उपर तीलोरा बोडी है वो तीलोरा के अंदर किस प्रकार से रखी जाती है और मतलब यहां पर बहुत सारे गरेज आप देख सकते हो देखो चारों तर रेडी मिलेगी आपके आने के बाद उस पर कलर वलर कर दिया जाएगा वाकि बोडी है जो वो रेडी मिल जाएगा अब यह आप देख रहे हैं देखो मेरी पिककप के उपर जो यह बोडी है वो रख दी गई है इसको चारा इदर उदर थोड़ा बहुत छेट करना वह यह देख रहे हैं अजमेर के पास पुषकर के पास 5 km पहले यह तेलोरा गांव आता यह देख रहे हैंएंब आप को जूम करके तीलोरा दिखाना चाऊंगा यह तीलोरा एक गाम का नाम है तिलोरा पिकप बोडी का नाम नहीं होता है, तिलोरा गाउन का नाम होता है, ये लोग को मेरे मेरे साथ ये गाडी पे, इल्पानिक ले आये हैं, ये लोग गाडी रेडी हो गई है, बोडी रखेए